हेलो नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है विंडो 11 में window defender error 0x8007139f आता है तो इसको कैसे fix करते हैं वो देखेंगे। और प्लीज़ गाइस, यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं। आपको क्या करना है, सर्च पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे टाइप कर देना है C M D, C M D type करते हैं यहाँ पे आपको फर्स्ट ऑप्शन दिख जाएगा कमांड प्रॉम्प्ट, इसके ऊपर आपको राइट क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा रन एडमिनिस्ट्रेटर, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब मान लीजिए यदि आपके केस में भी इस तरह से विंडो ओपन होता है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे यस पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे जैसा मैं टाइप कर रहा हूँ वैसा टाइप करना है। यहाँ पे टाइप करना है एस एफ सी, इस तरह से टाइप कीजिएगा। इसके बाद आपको स्पेस देना है। इसके बाद आपको फॉरवर्ड स्लैश टाइप करना है। इसके बाद स्कैन नाउ इस तरह से टाइप कर लीजिएगा। जैसा मैंने टाइप किया एग्जैक्ट ऐसे ही टाइप कर लीजिएगा। इसके बाद आपको इंटर कर देना है। इंटर करते हैं इस तरह से ये कमांड रन हो जाएगा। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे 100% कंप्लीट होने तक आपको वेट करना है।
कंप्लीट होने के बाद इस तरह से यहाँ पे आके ये कर्सर रुक जाएगा। अब आपको क्या करना है, इस विंडो को यहाँ से क्लोज कर देना है। इसके बाद आपको क्या करना है, फिर से सर्च पे क्लिक करना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे टाइप कर देना है सर्विसेज। सर्विसेज टाइप करते हैं यहाँ पे आपको फर्स्ट ऑप्शन दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे आपको क्या करना है, स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ पे आपको सर्च करना है माइक्रोसॉफ्ट defender. यहाँ पे आप सर्च कर लीजिएगा माइक्रोसॉफ्ट defender, यहाँ पे आपको सर्च करना है। यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा माइक्रोसॉफ्ट defender, इसके ऊपर आपको डबल क्लिक करना है। डबल क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब मान लीजिए यदि आपके केस में ये सर्विस स्टार्ट नहीं होगा तो यहाँ पे स्टार्ट करने के लिए आएगा, तो आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लिक करके इस सर्विस को स्टार्ट कर लेना है। और यदि आपके केस में यहाँ पे डिसेबल होगा तो आपको क्या करना है, यहाँ पे मैनुअल या ऑटोमेटिक सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद यहाँ पे आपको अप्लाई पे क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको ओके पे क्लिक कर देना है। इसी तरह यहाँ पे आपको दूसरा भी दिखेगा माइक्रोसॉफ्ट defender, इसके ऊपर आपको डबल क्लिक करना है। डबल क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब यदि आपके केस में यहाँ पे भी ये सर्विस रनिंग नहीं है, यदि ये स्टॉप है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे स्टार्ट पे क्लिक करके सर्विस को स्टार्ट कर लेना है। और यहाँ पे चेक कर लीजिएगा आपके केस में यहाँ पे ऑटोमेटिक होना चाहिए तो इसको ऑटोमेटिक को सेलेक्ट कर लीजिएगा यदि आपके केस में डिसेबल होगा तो। उसके बाद आपको अप्लाई पे क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको ओके पे क्लिक कर देना है। तो इस तरह से इन दोनों को आपको सेटिंग चेंज करना है। इसके बाद इस विंडो को यहाँ से क्लोज कर देना है। अब आप चेक कर लीजिएगा आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। और एक बात और आपको ध्यान देना है, यदि आपने दूसरा एंटीवायरस इंस्टॉल किया हुआ है तो आपको क्या करना है, उसको अनइंस्टॉल कर देना है, क्योंकि दोनों एक साथ रन होने में कंफर्टेबल इशू आ जाएगा, कुछ कुछ error आता है, तो इसीलिए आप उसको अनइंस्टॉल करके फिर चेक कीजिएगा, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, सिस्टम को रीस्टार्ट कर देना है। रीस्टार्ट होने के बाद अब आप चेक कर सकते हैं आपका जो ये प्रॉब्लम था, ये error था, ये error fix हो गया होगा। और प्लीज़ गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.